झारखंड, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश जैसे कुछ राज्यों में अनियमित मानसूनी बारिश के कारण खरीफ सत्र में धान बुआई का रकबा चार दशमलव सात छह फीसद घटकर चार सौ दो दशमलव आठ आठ लाख हेक्टेयर रह गया है। कृषि मंत्रालय ने शुक्रवार को 2022 के खरीफ सत्र के लिए बुआई के रकबे का अंतिम आंकड़ा जारी किया है। पिछले साल खरीफ सत्र में धान का रकबा चार सौ तेईस दशमलव जीरो चार लाख हेक्टेयर था। सभी खरीफ फसलों की बुआई का कुल रकबा पिछले साल के ग्यारह सौ बारह दशमलव एक छह लाख हेक्टेयर से घटकर ग्यारह सौ दो दशमलव सात नौ लाख हेक्टेयर रह गया है। दरअसल धान के मामले में झारखंड में नौ लाख बाईस हजार हेक्टेयर घटा है एरिया, जबकि पश्चिम बंगाल में तीन लाख पैंसठ हजार हेक्टेयर में कम बुआई की गई है। वहीं उत्तर प्रदेश में दो लाख अड़तालीस हजार हेक्टेयर तो मध्य प्रदेश में दो लाख चौबीस हजार हेक्टेयर में के कम एरिया में बुआई देखने को मिली है। वहीं बिहार में एक लाख सतानवे हजार हेक्टेयर तो आंध्र प्रदेश में एक लाख हेक्टेयर, जबकि असम में निन्यानवे हजार हेक्टेयर में तो छत्तीसगढ़ में चौहत्तर हजार हेक्टेयर से कम बुआई रकबे की सूचना मिली है। इस साल के मानसून सत्र में देश में सात फीसद अधिक बारिश हुई है, लेकिन चावल उगाने वाले राज्यों जैसे उत्तर प्रदेश, बिहार और झारखंड में कम बारिश हुई है। हालाँकि पूरे देश में अधिक वर्षा हुई है, लेकिन इसका वितरण असमान रहा है। राजस्थान के रेगिस्तानी राज्यों में सामान्य से 36 प्रतिशत अधिक बारिश देखने को मिली है और उत्तरी पूर्वी क्षेत्र जहां प्रचुर वर्षा होती है वहां कम बारिश हुई है। मंत्रालय के ने अनुमान लगाया है कि धान के रकबे में गिरावट के कारण फसल वर्ष 2022-23 के खरीफ सत्र के दौरान चावल का उत्पादन छह फीसदी घटकर दस करोड़ उनचास दशमलव नौ लाख टन रह सकता है। यानी चावल के उत्पादन में संभावित गिरावट ने सरकार को 9 सितंबर से टूटे चावल के निर्यात पर प्रतिबंध लगाने और गैर बासमती और बिना उबले चावल पर 20 प्रतिशत निर्यात शुल्क लगाने के लिए प्रेरित किया था। वैश्विक चावल व्यापार में 40 फीसद हिस्सेदारी रखने वाले भारत ने पिछले वर्ष के एक करोड़ सत्तर दशमलव आठ लाख टन के मुकाबले वर्ष 2021-22 में दो करोड़ बारह लाख तीन हजार टन चावल का निर्यात किया था। अब खबरें निकल कर आ रही हैं कि धान का रकबा घटता हुआ दिखाई दे सकता है। Bureau report, market times TV.